सबसे पहले हम सुमूल का बनाने के लिए सबसे पहले हम सुमूल का अधा किलो 500 ग्राम्स पनील लेंगे इसे हम ज्यादा पतले भी नहीं और ज्यादा मोटे भी नहीं इसे अच्छे से हमें क्यूब्स में कट कर लेना है पनील मलाई और मारीनेशन बनाने के लिए सबसे पहले हमने सुमूल का धई यूज किया है और इसे मैंने हैंकर किया है पानी निकाल दे अब इसे अच्छे से हमें हाज से सॉफ्ट करना है बिल्कुल पानी नहीं होना ची हमारे धई में धई को अच्छे से हमें इसे सॉफ्ट करना है मैंने 500 ग्राम्स सुमूल धई लिया है और आप इसका पानी निकाल दोगे तो यह आराम से 200 ग्राम्स तक जो मैंने काजू को दो से तीन घंडे पहले गरम पानी में बिगो रखा था और अब इसे बहुत कम पानी में इसका पेस्ट बनाया अब जाएगा चीज ग्रेट किया हुआ चीज बिल्कुल रूम टंपरेचर में होना चीज है यह दो छोटे क्यूब्स है चीज के तीनों चीज को मिक्षर को हम अच्छे से मिला लेंगे अब इसमें मैंने मलाई या फिर फ्रेश क्रीम आप ले सकते हूँ मैंने फ्रेश क्रीम लिया है एक चोथाई कप फ्रेश क्रीम जाएगा इसमें यह हरी मिर्च और लसुन का पेस्ट बनाया मैंने इसमें अतरप्ख नहीं हो जाएगा सिर्फ लसुन और हरी मिर्च का पेस्ट एक से देर चमच अब इसमें काली मिर्च का पाउडर, एक चोथाई चमच, एक चमच कसूरी मेध्धी, अब इन सभी को हम अच्छे से मिला लेंगे, बिल्कुल सौफ्ट मैरिनेशन बनना चीह हमारा, अब हम इसमें एक चमच बिल्कुल रूम टेंपरेचर पे रखा हुआ बटर अड़ और एक चमच राई का तेल, आपकी पैस राई का तेल अविलिबल नहीं हो, तो आप ओलिव ओईल या फिर कोई भी वेचिटीबल ओईल अड़ कर सकते हो, इसे अच्छे से मिक्स करना है, सारे लंक्स निकाल देना है, और सौफ्ट मैरिनेशन तयार करना है, हम इसमें स्वा माद अनुसार नमक डालेंगे, कुछ बारिक कट हुई, हरा धनिया डालेंगे, बारिक कटा हुआ, और इसे अच्छे से मिलाएंगे, मैरिनेशन हमारा रेडी है, मैंने दो छोटे प्याज इस तरह काट लिया है, और एक बड़ा शिमला मिर्च इस तरह काट के रेडी है, अ हम अभी हमारे वेजेटेबल्स एड नहीं करेंगे, सिर्फ पनीर को अच्छे से मैरिनेट करेंगे, और 30 मिर्ट इसे अच्छे से मैरिनेट करने रख लेंगे, हमने अच्छे से हमारे पनीर को मैरिनेट कर लिया है, अब हमारे बचोए मैरिनेशन में हम अपने वेजेटेब अब हमार पनीर और वेजटीबल अच्छा से मैरियनट हो चुका है अब मैंने ये दो टिकर स्टिक्स लिये हैं अब हम इसे एक एक करके हमारे पनीर क्यूब्स कोट किया हुआ अनियन प्याज श्रिम्ला मिर्च फिर से हमारा पनीर और इस तरह हम अपने पनीर और टिकका को स्टिक में दन आपके पाज अगर स्टिक नहीं हो तो आप डिरेक्ली पैन में भी कर सकते हो टिकका जब तक हमारा मैरिनेट हो रहा है हम स्पेशल टिका चट्नी बना लेंगे उसके लिए मैंने आधा कप फूदीन और आधा कप धन्या दो करके मिक्सर में दाल रहे हूं दो हरी मिर्च तीन लसन एक से धाई बड़ा चमच सुमूल धाई अब इसमें हम नमक स्वाद अनुसार दालेंगे और एक चुथाई चमच चीनी शक्कर अब इन सब को हम अच्छे से पीस लेंगे सो हमारी पनी टिका स्पेशल चटनी जो धाई से बनती है वो तयार है अब लास्ट में हम बस इसमें एक से दो तीन डॉप लेमन जूस अड़ करेंगे और इसे एक अच्छा सा मिक्स देखे हमाई चटनी रड़ी है हम हमारे टिका सालड बना लेते हैं मैंने इस तरह एक प्यास को लंबा-लंबा पतले कट कर दिये हैं और मैंने एक टमाटर कट किया है इसके अंदर की सीड्स मतलब बीच टमाटर के निकाल दिये हैं अब इसको अच्छे से मिला लेंगे और अब इसमें हम आधी चमच लाल म मसाला कुछ कसूरी मेथी ये धनिया और फुदीना कटा हुआ आड करेंगे अब इसमें एक दो ड्रॉप निम्बू के आड करेंगे और इससे अच्छे से मिला लेंगे ये टिका सालड हमारा रेडी है अब हम टिका अच्छे से बाबिक्यू या ग्रिल या पैन में फ्राइ करते हैं पैन में सबसे पहले आधा चम्मच बटर एड करेंगे और एक से दो चम्मच ओलिव ओईल आपकी पास ओलिव नहीं हो तो आप कोई भी वेजिटेबल ओईल आड कर सकते हो अब इससे अच्छे से पैन में स्प्रेड करेंगे बिल्कुल काम और तेल और बटर में हम अलों फ्राइ टिस आप एक साइड अच्छे से करना अच्छे में मिडियूम इनम करना अब हमें इस से बिल्कुल धीरे से प्लटना आ बिल्कुल इस तरह, दोनों साइड अच्छे से, हमारा टिक्का शेलो फ्राइ होना चीए, हमारा बिल्कुल ज्यादा ब्राउन नहीं करना है, अब इससे मैं पहले प्लेट में निकाल दूँगी, एक-एक करके, ग्यास की फ्लेम मेडियाम रखेंगे, और हमारा टिक्का ऐसे पकड़के, बिल्कुल इसको चापकुल बाबेक्यू का टेस्ट देना है, हम ऐसे डिरेक्ट ग्यास पे इसको होने देंगे, जो ये बॉन धीरे-धीरे हमारे वेजिटेबल्स और पनीर पे आ रहा है, बिल्कुल इस तरह, बस, सो अपना पनीर मलाई टिक्का अब सर्फ करने के लिए रेडी है, यह हमारा टिका स्पेशल सलाड, टिका स्पेशल चटनी और यह हमारा मलाई टिक्का, दर्शक मित्रो, सुमूल ना पनीर ती बनेलू, पनीर मलाई टिक्का रेडी छे, अपने फरीदी मली स्पेशल नवी रेसिपी साथे, खवर्चे.com पर सुमूल्स किचन शोव मा, थैंक्यू, अरुम्ट्रो, हमारा, ती बन्सेशल शेशल पुमूल्स किचन है, ती बन्सेशल किचन किता भी बनादो फिसच्छन शाधोर, सुमूल्स किचन है, अपने खवर्चे.com अर्चे.com झाल झाल